लिंग, sex, लिंग, sex से तात्पर्य नर और मादा जीवों में पाए जाने वाले जैविक और शारीरिक विशेषताओं से है। यह गुणसूत्रों, हार्मोन, शरीर रचना और शारीरिक विशेषताओं द्वारा निर्धारित किया जाता है। मनुष्यों में लिंग को मुख्य रूप से पुरुष या महिला के रूप में वर्गीकृत किया जाता है, जो प्रजनन अंगों, लिंग और वृषण या अंडाशय और गर्भाशय की उपस्थिति पर आधारित होता है। लिंग अंतर में दूसरे लिंग विशेषताएं भी शामिल हैं, जैसे पुरुषों में चेहरे पर बाल और महिलाओं में स्तन। उदाहरण के लिए, एक नवजात शिशु जिसे जन्म के समय पुरुष के रूप में वर्गीकृत किया गया है, उसमें एक्स वाई गुणसूत्र, टेस्टोस्टेरोन उत्पन्न करने वाले वृषण और लिंग तथा अन्य पुरुष प्रजनन अंग होते हैं। इसके विपरीत, एक नवजात शिशु जिसे जन्म के समय महिला के रूप में वर्गीकृत किया गया है, उसमें एमिस गुणसूत्र, एस्ट्रोजन उत्पन्न करने वाले अंडाशय और योनि, गर्भाशय और अन्य मादा प्रजनन अंग होते हैं। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि जबकि पुरुष और महिला के जैविक वर्ग अलग हैं, कुछ व्यक्ति उभयलिंगी होते हैं और उनमें लिंग विशेषताएं होती हैं जो सामान्य परिभाषाओं में नहीं फिट होती हैं। समग्र रूप से शब्द लिंग नर और मादा को अलग करने वाली जैविक और शारीरिक विशेषताओं को संदर्भित करता है। और एक चीज मेरे भाइयों और बहनों, वर्ड मीनिंग जानने से आपका वोकैब अच्छा होगा, पर आप अंग्रेजी नहीं सीख पाओगे, क्योंकि मैंने खुद यह अनुभव किया है। जिस तरीके से मैंने अंग्रेजी सीखा है और आज मैं अच्छी अंग्रेजी बोलता हूं, उस ज्ञान और अनुभव को मैंने एक course के रूप में बनाया है जिसे आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। साथ में study materials भी हैं और थर्टी दिनों की मनी बैक गारंटी भी है। अगर आपको पसंद ना आए तो आपका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा।